Hello medicos, welcome back to your beautiful सा चैनल, myself Satyam Singh. और आज हम पढ़ने जा रहे हैं the muscle attachment of the scapula. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे scapula से कौन-कौन से मसल्स का इंसर्शन होता है, किस-किस मसल्स का ओरिजिन होता है और कौन-कौन से लिगामेंट्स अटैच होते हैं। बट इससे पहले, इसको पढ़ने से पहले हम इसके कुछ जनरल फीचर के बारे में बात कर लेते हैं, जो कि हमने पिछले लेक्चर्स में तो पढ़ चुका है, बट हाँ कुछ रिवाइज करना तो इंपॉर्टेंट होता है। सो, जैसा कि हम जानते हैं, scapula has two surface, one costal bod-, costal surface and dorsal surface, costal and dorsal. इस पूरे सरफेस को हम कोस्टल सरफेस कहते हैं और इस पूरे सरफेस को हम लोग डोर्सल सरफेस कहते हैं। So it has two surfaces, costal surfaces and the dorsal surfaces. It has three border, it has three borders, one superior border, superior, inferior and third one is lateral. So इसके थ्री बॉर्डर्स हैं। सुपीरियर बॉर्डर जो हम देख सकते हैं कि काफ़ी शॉर्ट होता है, सुपीरियर बॉर्डर। फिर आता है हमारा इसका मीडियल बॉर्डर। मीडियल बॉर्डर आप देख सकते हैं, ये सुपीरियर बॉर्डर से स्टार्ट होके ही हमारा इंफीरियर एंगल तक एक्सटेंड करता है, जिसको हम लोग कहते हैं मीडियल बॉर्डर। और ये हमारा स्टार्ट लेटरल बॉर्डर जो हमारा स्टार्ट होता है ग्लेनॉइड कैविटी से और स्टार्ट एंड होता है हमारे मीडियल, अ, इंफीरियर एंगल तक। So it has three border, superior border, medial, middle border and in lateral border. इसके बाद आता है इसका एंगल। थर्ड पार्ट है इसका एंगल। इसके एंगल्स जो होते हैं वो भी तीन होते हैं, जो कि होता है हमारा superior angle, superior angle, inferior angle और lateral angle. Lateral angle, lateral angle को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, glenoid angle, glenoid angle. So diagram में चलिए देखते हैं कि एंगल कहाँ कहाँ प्रेजेंट। सो ये हमारा प्रेजेंट होता है सुपीरियर एंगल, जिसको हम सुप-, सुप्रा स्कैपुलर नॉच भी कहते हैं। उसके बाद आता है हमारा इंफीरियर एंगल। इंफीरियर एंगल आपको देख रहा होगा, ये हमारा इंफीरियर एंगल है, जिससे हमारा एक मसल अटैच होता है जिसका नाम होता है लेटिस्मस डॉर्सी। ये इंफीरियर एंगल के जस्ट ऊपर प्रेजेंट होता है, जहाँ से लेटिस्मस डॉर्सी का इंसर्शन होता है। और उसके बाद हमारा थर्ड एंड लास्ट एंगल आता है हमारा ग्लेनॉइड ग्लेनॉइड एंगल, और जिसको हम कह सकते हैं मीडियल एंगल। मीडियल एंगल इसलिए कहते हैं, सॉरी लेटरल एंगल, और लेटरल एंगल कहने का रीज़न ये है कि हमारे लेटरली प्रेजेंट होता है। So it is lateral angle.
अब आते हैं इसके लास्ट पॉइंट पे, जो कि हमारा होता है प्रोसेसेस। प्रोसेसेस भी हमारे तीन होते हैं। पहला होता है हमारा स्पाइन प्रोसेस, स्पाइन और स्पाइनस प्रोसेस, इसको दो नाम से जानते हैं। उसके बाद आता है हमारा एक्रोमियम प्रोसेस, एक्रोमियन प्रोसेस, और थर्ड आता है हमारा कोरोकॉइड प्रोसेस, कोरोकॉइड प्रोसेस, जिसका मीनिंग होता है बीक ऑफ क्रो या क्रो बीक, जो हमारा कौवे का चोंच होता है उसके शेप का ही होता है। तो चलिए डायग्राम में देखते हैं कि हमारा कहाँ कहाँ कैसे प्रेजेंट होता है। सो अगर हम scapula के डोर्सल साइड को देखें तो ये हमारा प्रेजेंट होता है स्पाइन, स्पाइनस प्रोसेस, ये हमारा स्पाइनस प्रोसेस होता है। उसके बाद आता है हमारा एक्रोमियल प्रोसेस। एक्रोमियल प्रोसेस आपका ये होता है कोरोकॉइड के जस्ट पीछे, इसको हम एक्रोमियम प्रोसेस कहते हैं। उसके बाद होता है हमारा last, last but not least, ये हमारा आता है कोरोकॉइड प्रोसेस। ये आपको डायग्राम से देखने से पता चला है कि ये कौवे के चोंच जैसा हल्का सा ये शेप लिया होता है। और ये हमारा एक, एक काफ़ी इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल होता है हमारा एटाविस्टिक टाइप ऑफ एपिफाइसिस का एक इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल होता है कोरोकॉइड प्रोसेस। जब पिछले वाले लेक्चर्स में मैं बता चुका हूँ कि एपिफाइसिस क्या होता है और ये एटाविस्टिक टाइप ऑफ एपिफाइसिस क्या होता है और ये क्यों इंपॉर्टेंस रखता है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना muscle attachment. मसल अटैचमेंट्स को हम दर-, बताने के लिए हम थ्री कलर्स का पेन इस्तेमाल करेंगे। रेड पेन जो हमारा होगा ओरिजिन के लिए, ब्लू पेन जो हमारा होगा इंसर्शन के लिए, एंड ग्रीन को हम रिप्रेजेंट करेंगे लिगामेंट्स के लिए। सो, ताकि आपको प-, समझने में और ईज हो, मैंने इसको पहले ही बता दिया। काफ़ी बच्चे क्या होता है कि बुक्स जब देखते हैं तो काफ़ी कलर कॉम-, कलर कॉन्ट्रास्ट देख के काफ़ी उनको होता है एम्बेरस फील होता है कि ये क्या है, बट आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। कलर कंट्रास्ट भी कुछ ना कुछ अपना एक इंपॉर्टेंस रखी होती है। सो लेट स्टार्ट। जो हमारा पहला मसल है वो हमारा सब स्कैपुलरिस मसल है, subscapularis muscle, subscapularis muscle. जो हमारा इंसर्ट, जो जिसका ओरिजिन हो, ये हमारा सब स्कैपुलरिस मसल है, जिसका इंसर्शन होता है हमारा, सॉरी ओरिजिन होता है medial two third of the subscapular fossa. So आप देख सकते हैं जो हमारा कोस्टल सरफेस का सब स्कैपुलर फोसा होता है वहाँ से इसका ओरिजिन होता है, जिसका नाम होता है सब स्कैपुलरिस मसल। और ये जिस फोसा की बात कर रहे हैं इस फोसा का नाम होता है subscapularis fossa. So we can easily learn that कि हम सब स्कैपुलरिस फोसा से हमारा सब स्कैपुलरिस मसल्स का ओरिजिन होता है। अगर हम इसके डोर्सल साइड की बात करें तो जो हमारा सुप्रा स्पाइनेटस फोसा होता है उससे हमारा अराइज होता है हमारा सुप-, supraspinatus muscle, supraspinatus muscle, spinatus muscle. और जो हमारे infraspinatus muscle फोसा होता है वहाँ से हमारा इंसर्शन होता है एक मसल का जिसका नाम होता है infraspinatus muscle, infraspinatus muscle.
So हमारे डॉर्सल सरफेस से टू मसल्स का मेन मसल्स का ओरिजिन होता है, supraspinatus muscle and infraspinatus muscle. So आते हैं हम चौथे मसल्स पे। So the deltoid muscle, the deltoid muscle arise from the lower border of the crest of spine. So अगर हम स्पाइन, स्पाइन के अगर स्पाइनस प्रोसेस के अगर क्रस्ट में देखेंगे तो एक मसल हमें दिखेगी अराइज होते हुए, जिस, जिसका मत, जो होती है हमारी deltoid muscle. So we can see that the deltoid muscle arise from the spine of the lateral border of the acromion process. So deltoid muscle, deltoid muscle हमारी ओरिजिनेट होती है हमारे क्रस्ट ऑफ स्पाइन से। नंबर फिफ्थ पे आते हैं हम। So the trapezius muscle is inserted into the upper border of the crest of spine into the medial border of the acromion process. So अगर हम इसके अप सुपीरियर पार्ट को देखें क्रस्ट ऑफ स्पाइन के, तो यहाँ से हमारी एक म-, यहाँ हमारी एक मसल्स का इंसर्शन हो रहा है, यहाँ आके ख़त्म हो रहा है, जिसका, जिसका नाम होता है हमारा trapezius muscle. So trapezius muscle, trapezius muscle इसका होता है हमारा इंसर्शन, यानी यहाँ आके ख़त्म होती है। कहाँ पे? हमारे क्रस्ट, क्रस्ट ऑफ स्पाइन के सुपीरियर बॉर्डर पे। अगर हम कोस्टल सरफेस के अगर मीडियल साइड में देखें तो एक काफ़ी लंबी मसल्स का हमारा इंसर्शन हो रहा है, जिसका नाम होता है serratus anterior. So the serratus anterior muscle is inserted into the, inserted into the medial border of the costal surfaces. ये हमारी मीडियल कोस्ट, कोस्टल सरफेस का ये मीडियल पार्ट होता है। वन डिजिटेशन, ये one digitation from the medial border and five digitation from the inferior angle. So अगर हम इसको देखें तो ये हम, ये हमारे स-, हमारे रिब्स को हमारे मसल हमारे अटैच करती है। सो अगर हम इसके अप-, अपर पार्ट को देखें तो ये जो अपर पार्ट होता है हमारे फर्स्ट डिजिटेशन यानी फर्स्ट रिब से जाके अटैच होता है, जिसका सेंटर पार्ट होता है ये जाके टू और थर्ड रिब से अटैच होता है, और थ्री फोर टू सेवन तक मसल ये हमारे मीडियल पार्ट से अटैच होता है। So serratus anterior muscle, serratus anterior muscle insert. So ये हमारा कोस्टल सरफेस है और ये कोस्टल सरफेस का हमारा मीडियल पार्ट हो जाएगा scapula का। सो यहाँ से हमारे पूरा serratus anterior मसल का इंसर्शन हो रहा, इंसर्शन हो रहा था। सो इसका जो अपर पार्ट है ये हमारे जाके फर्स्ट डिजिटेशन से जाके अटैच होता है। फर्स्ट डिजिटेशन किसका, यानी फर्स्ट रिब का। एंड जिसका मीडियल पार्ट है ये दो, दो रिब से हमारे जाके अटैच होता है। दो रिब्स कौन से होते हैं, second digitation and third digitation. और जिसका इंफीरियर एंगल होता है, इंफीरियर पार्ट होता है, ये जाके three, four, fifth, six, seven और एट, ये जाके eight, three to eight digit से जाके हमारी अटैच होता है। So we can say that the serratus anterior muscle inserted in the medial border of the costal surface from one to eight digitation, और ये तीन भागों में डिवाइड होता है।
सो आते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक पे। So short head of the bicep brachii. हमारे biceps का जो होता है उसके दो, दो हेड्स होते हैं, short head and long head. So the short head of bicep brachii is arise from the medial border of the coracoid process. यहाँ, यहाँ से हमारे कोरोकॉइड प्रोसेस से short head of bicep brachii का इंसर्शन होता है, सॉरी ओरिजिन होता है। And long head of bicep brachii are arise from the supraglenoid cavity. जैसा कि हम जानते हैं कि biceps के दो हेड होते हैं, short head and long head. So जो हमारा शॉर्ट हेड का इंसर्शन होता है हमारा होता है इसके, अ, medial border of the coracoid process से। बट अगर हम लॉन्ग हेड की वहीं बात करें तो ये हमारा ओरिजिन होता है ग्लेनो-, सुप्राग्लेनॉइड कैविटी से। So long head arise from the, long head arise from the supraglenoid tubercle, supraglenoid tubercle and, uh, second lo-, short head coracoid process, coracoid process. So the next muscle is pectoralis minor muscle. So pectoralis minor muscle are arise inserted, here green blue से it's mean inserted from the medial border of the superior surface of the coracoid process. अगर हम कोरोकॉइड प्रोसेस के सुपीरियर पार्ट को देखेंगे तो हमें एक मसल्स का इंसर्शन होते दिखाई देगा जिसका नाम होता है हमारा pectoralis minor muscle. So pectoralis minor, इसका इंसर्शन होगा हमारे कोरोकॉइड प्रोसेस पे। जो हमारा थ-, ट्राइसेप ब्रैची होता है उसके थ्री हेड्स होते हैं। सो जो इसका short long head of tricep brachii arise होता है हमारा इंफ्राग्लेनॉइड ट्यूब, ट्यूबरकल से। So we can say that the long head of tricep brachii arise from the infraglenoid tubercle. So, so we can say that the long head of tricep brachii as are arise from the infraglenoid tubercle. So long head of tricep, tricep. अब बात करते हैं हमारे medial lateral border of the dorsal surface. So हमारे इस डोर्सल सरफेस के, डोर्सल सरफेस के मीडियल लेटरल साइड से दो मसल्स आपको दिख रही हैं जो सेम, सेम साइज की हैं एंड सेम डायमीटर की हैं। ये हमारी है teres minor muscle. So teres minor muscles are arise from the dorsal surface of the lateral border. Lateral dorsal surface के लेटरल बॉर्डर से जो हमारी मसल अराइज होती है इसको हम कहते हैं teres minor muscle. Teres minor.
Teres minor originate from the dorsal side of dorsal side of the lateral border, dorsal side. The next one is teres major muscle. So the teres major muscles arise from the lower one third of the rough strip of the dorsal aspects of the lateral border. So अगर हम लेटरल बॉर्डर, लेटरल बॉर्डर के अगर डोर्सल सरफेस के लेटरल बॉर्डर पे देखें तो एक मसल हमारी अराइज होती है जिसको हम कहते हैं teres major muscle. Teres major ये हमारा होता है लेटरल बॉर्डर, लेटरल बॉर्डर से, लेटरल बॉर्डर। अब बात करते हैं हम डोर्सल साइड के जो मीडियल बॉर्डर की बात बारे में। सो, जो हमारा पहला जो मसल हमारा इंसर्ट होता है जो कि ब्लू कलर से डिनोटेड है, इसको हम कहते हैं levator scapulae muscle. So the lateral scapulae muscles is inserted along the dorsal aspects of the medial border from the superior angle, from the superior angle to the root of the spine. So अगर हम देखें इसका जो मेन पोजीशन होता है ये हमारे इंफीरियर सॉरी सुपीरियर एंगल से ये हमारा क्रेस्ट ऑफ स्पाइंस तक ये हमारा ओरिजिनेट सॉरी इंसर्ट होता है। सो levator scapulae मसल ये हमारा इंसर्ट होता है हमारा in medial side of the dorsal surfaces. Levator इस levator sorry levator scapulae ये हमारा होता है dorsal aspect of the medial surface, dorsal aspect of aspect of medial surface. के बाद जो हमारा नेक्स्ट मसल आता है ये हमारा rhomboid minor मसल होता है। So rhomboid minor muscle is inserted into the medial border, medial border of the of the dorsal surface opposite to the root of spine. ये हमारे रूट ऑफ स्पाइन के जस्ट अपोजिट होता है and inferior angle. So rhomboid minor muscle minor कहाँ हमारा इसका इंसर्शन होता है? Medial border, medial border, border of the dorsal surface, dorsal surface. इसके बाद जो हमारा मसल आता है rhomboid major muscle. So the rhomboid major muscle is present in the medial aspects, medial aspects of the root of spine and the inferior angle. So अगर हमारा देखते हैं जो, जो हमारा रूट ऑफ स्पाइन का जो हमारा इंड होता है और इंफीरियर एंगल का जो हमारे बीच में जो मसल्स प्रेजेंट होती है उसको हम कहते हैं rhomboid major muscle. So rhomboid major muscle present between the rhomboid major Muscle present between root of spine and inferior angle. So अगर हम इसकी बात करें तो ये हमारे रूट ऑफ स्पाइन और ये मीडियल एंगल के बीच में जो प्रेजेंट होती है उसको हम कहते हैं rhomboid major मसल। इसके बाद जो हमारे मसल्स का इंसर्शन ओरिजिन होता है, एक मसल हमारा होता है रोम inferior belly of omohyoid. So the inferior belly of omohyoid is present in the upper border of the subscapular notch. So हम इस सबस्कैपुलर नॉच को अगर देखें तो इसके ऊपर एक मसल प्रेजेंट होता है जिसका मतलब होता है, जिसका नाम होता है inferior belly of the omohyoids. So inferior belly of omohyoid ये कहाँ प्रेजेंट होता है? सब स्कैपुलर नॉच के जस्ट बगल में, सब स्कैपुलर स्कैपुलर नॉच के बगल में। अब बात करते हैं इसके लिगामेंट्स की। सो जो हमारी जो हमारी ये ग्लेनॉइड कैविटी होती है हमारे हेड ऑफ humerus को अटैच अटैचमेंट करती है हमारे, और इसका जो अटैचमेंट होता है ये हमारा होता है ग्लेनॉइड लेब्रम से। So the margin of glenoid cavity, margin of glenoid के give attachment to the capsule of the shoulder joint and to with the help of the glenoid glenoid labrum. Labrum का मीनिंग, लेब्रम लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है लिप्स। सो यहाँ से आके हमारी हेड ऑफ humerus अटैच होती है। Glenoid cavity attach with attach with head of humerus. So इस पोर्शन से आके हमारी हेड ऑफ humerus अटैच हो जाती है और and ball and socket joint का फॉर्मेशन करती है ताकि हमारी जो हमारी हैंड्स होती है वो पूरी तरीके से मूव हो सके। एक्रोमियम प्रोसेस पे एक हमारी फेसेट अटैच होती है जिसका नाम होता है, जो हमारे clavicle से अटैच होती है एंड ये फॉर्मेट कर, फॉर्मेशन करती है एक्रोमियो क्लेविकुलर जॉइंट का। So the acromioclavicular joints attach between the acromion process and the clavicles clavicle and form the acromioclavicular joint. So आज हमने बात की कि हमारे scapula से कौन-कौन से मसल अटैच होते हैं, कौन-कौन से लिगामेंट्स अटैच होते हैं। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा, या आप एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा कि हम कौन-कौन सी मसल्स इंसर्ट होती है, कौन-कौन सी मसल ओरिजिनेट होती है। मैंने इस कलर कॉम्बिनेशन से आपको, आ, मेरे इस कलर कॉम्बिनेशन से आपको समझने में ज़्यादा दिक्कत भी नहीं आएगी कि कौन सा मसल अटैच होता है, कौन सा मसल का इंसर्शन एंड कौन सा मसल यहाँ आके एक लिगामेंट्स अटैच होती है। सो आई होप कि आपको ये समझ में आ-, आया हो। अपना फीडबैक प्लीज़ मुझे दीजिएगा एंड ये आपका डायग्राम है ताकि आपको ईजिली समझ में आए। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अच्छे से पढ़ाई करें। Have a nice day. Thank you.